मोदी जी ये लहसन क्या रैट बेच रहे हो क्या रैट बेच रहे हो इस लहसन को राउल मेरे पास दो तरीके का लहसन है एक देखो ये बड़ा बाला है एक ये छोटा बाला है कौन सा बाला लोगे बना बाला 300 रुपे किलो है और छोटा बाला 200 रुपे किलो जो सा लेलो अरे मोधी जी इस बार की बजार तो बहुती जाता महेंगी है हर सबजी महेंगी है इस बार तो इतना महेंगा लेसन कहां खरीद पाऊंगा मैं पिछली बार तो मैंने 50 रुपे किलो आप से लेसल करीदा था राउल पोजमा ने गई जब सबजी सस्ती मिलती थी अब सबजी का दाम दिन बाद दिन बढ़ता जा रहा है लेसल आज 300 रुपे किलो है कल 400 रुपे किलो हो जाएगा जब आज नहीं खरीदोगे योगी जी टमाडर क्या राइट बेच रहे हो टमाडर केजरी बाल जी टमाडर तो बिल्कुल सस्ते लगा दिये 300 रुपे किलो अरे योगी जी 300 रुपे किलो टमाडर को आप सस्ता बता रहे हो तो महंगा टमाडर कितने रुपे किलो होगा लगता केजरी बाल जी पिछले अपते की गाउं की बजार में आप सबजी खरीदने के लिए नहीं आये थे पिछले अपते की बजार में मैंने टमाडर 400 रुपए किलो बेच आता तब ही तो कह रहा हूं इस बार सस्ता बेच रहा हूं केजरी बाल जी आप ही बताओ इतनी महेंगी सबजी कहा खरीद मिलेगी अपना लोगों से अभी मैंने अगलेस से आलू पूझे आलू 80 रुपए किलो बेज रहा ही अगलेस जबकि आलू 10-20 रुपए किलो भिखते थे हमेजा लालू जी बहुत देर हो गई आपको मेरे पास बैटे बैटे बताओ आलू खरीदना है तो बताओ नहीं खरीदना है तो जातर और कोई सबजी खरीदो किसी के पास अरे जा रहा हूँ बई जा रहा हूँ इतनी महेंगी सबजी कौन खरीदेगा क्या करें नितीज कुमार जी इतनी महेंगी सबजी खरीदे या घर चली ये महेंगाई तो आसमान चूर रही है इतनी महेंगी सबजी भीकते हुए मैंने बजार में कभी नहीं देखा सही गहरो हमिस्ता जी टमाटर 300 रुपे किलो आलू 80 रुपे किलो और मोदी जी लहसन 300 रुपे किलो बेच रहा है बाकई में बहुत महेंगाई है चलो घर चलते है अगली बजार सबजी खरीदने के लिए आएंगे अरे अमिस्ता जी नितीज कुमार जी पीछे से क्या बात कर रहे हो सामने आओ लहसन सस्ता लगा दूँगा आजाओ अरे मोधी जी इतनी तेर से राहूल तो आपके पास बैटा है आप उसे तो लेसन दे नहीं रहे हो सस्ता हमें सस्ता लेसन कैसे लगा दोगे हम जा रहा है अगली बजार को आएंगे जब दाम सस्ते हो जाएंगे सबजी पर और हमें साजी अगर सब्जी के दाम कम नहीं हुए फिर क्या करोगे फिर क्या सब्जी खाना ही चोड़ दोगे और भाई लोगो वीडियो को लैक करो चैनल को सब्सक्राब करो